कि दिन संवर जाएंगे तुम पढ़ो तो अभी, वक्त बदलता है मेहनत करो तो सही, रास्ते में छोड़ो ना पढ़ाई का मन, रास्ते में छोड़ो ना पढ़ाई का मन, मैं पढ़ाऊंगा ऐसे पढ़ो तो सही, मैं पढ़ाऊंगा ऐसे पढ़ो तो सही।
बच्चों चलिए शुरू करते हैं धातु और अधातु का दूसरा पार्ट, जिस पे मैंने <clears throat> पिछले अध्याय में बताया था सक्रियता श्रेणी। आज इसके बाद वाला देखते हैं टॉपिक, आज इसके बाद वाला हम लोग क्या जानेंगे तो ध्यान से देखिए बच्चों, धातुओं अधातुओं के साथ अभिक्रिया तत्वों की अभिक्रियाशीलता संयोजकता कोश की पूर्ण करने की प्रवृत्ति के रूप में समझी जा सकती है। मतलब देखिए कोई भी धातुएं हैं वो अभिक्रिया क्यों करती है भाई, कोई भी धातु लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल का बात करते हैं बच्चों, सोडियम का ही ले लेते हैं, सोडियम ग्यारह नंबर पे है, तो जब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं तो दो आठ एक हो जाता है। तो ये देखिए लास्ट कक्षा में एक है, लास्ट कक्षा में धातुएं क्या चाहती है, आठ इलेक्ट्रॉन चाहती है, चाहे लेके चाहे दे के। धातुएं हमेशा देती है और धातुएं हमेशा लेने का काम करती है, क्योंकि धातुओं के लास्ट कक्षा में आपको कितना इलेक्ट्रॉन देखने को मिल सकता है, लास्ट कक्षा में आपका एक होगा या दो होगा या तीन होगा। तो इसकी जो संयोजकता है वो हमेशा क्या हो जाएगी, एक दो तीन ही हो जाती है। तो धातुएं क्या करती है भाई, अपने अष्टक को पूरा करने के लिए किसी दूसरे तत्व से, किसी अधातु से यह अभिक्रिया करती है। तो चलिए बच्चों देखते हैं ये जो अभिक्रिया है किस तरह से ये करती है और यौगिक का निर्माण किस तरह से ये बनाती है। जैसे हम लोग देखते हैं NaCl का निर्माण, तो भाई सोडियम क्लोराइड जिसे हम साधारण भाषा में नमक के नाम से जानते हैं, इस नमक का अभिक्रिया किस तरह से होता है। नमक के भीतर दो तत्व देखने को मिलते हैं, एक सोडियम और दूसरा होता है क्लोरीन। तो देखिए बच्चों सबसे पहले हम देखेंगे भाई सोडियम। सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नीचे लिख दिए, क्या होता है भाई टू एट वन, क्लियर है। अब चूंकि लास्ट कक्षा में एक है तो धातुएं हमेशा इलेक्ट्रॉन देती है, क्योंकि इनके ऊपर मुक्त इलेक्ट्रॉन रहते हैं, ये मुक्त इलेक्ट्रॉन पाई जाती है, तो हमेशा ये किसी भी अभिक्रिया में तो अधातु को देने का कार्य करती है। तो इसीलिए देखिए बच्चों एक इलेक्ट्रॉन जैसे जाएगा माथा में एक तो प्लस हो जाएगा, देखिए दे रहा है ना एक इलेक्ट्रॉन, इसलिए ई माइनस लिखा हुआ है। तो देखिए एक इलेक्ट्रॉन दे दिया तो भाई इसके पास टोटल कितना था, टोटल अगर देखें तो ग्यारह इलेक्ट्रॉन था, तो एक दे देगा तो टोटल दो और आठ को देखिए तो बच्चों कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो देखिए दो और आठ, एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, भाई किसको दिया वो बाद में देखेंगे, अभी देखिए दे दिया इसलिए प्लस चार्ज है। चलिए तो सोडियम कौन सा आयन बनाया, धनायन। जो देने वाले होते हैं वो धनायन बनाते हैं यानी पॉजिटिव चार्ज धारण करते हैं, और जो लेने वाले होते हैं ऋण आयन यानी नेगेटिव चार्ज धारण करते हैं। तो देखिए बच्चों क्लोरीन लास्ट कक्षा में सात है, आपको बता दिए थे लास्ट कक्षा में एक दो तीन छोड़ के कुछ भी रहता है ये होता है धातु, और लास्ट कक्षा में चार हो, पांच हो, छह हो, सात हो या आठ हो, ये होता है अधातु की पहचान। ठीक है, देखिए तो ये तीन से ज्यादा है, यानी क्या है बच्चों, ये अधातु है। तो अधातु हमेशा लेने का कार्य करेगी, तो इसको एक चाहिए, तो एक चाहिए तो देखिए पहले इसके पास कितना था इलेक्ट्रॉन, दो आठ दस और सात सत्रह इलेक्ट्रॉन। इधर देखिए दो आठ दस और आठ कितना हो जाएगा बच्चों, अठारह इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। और जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन ले लिया तो इसका माथा में, इसका पावर में, इसका घात में क्या चढ़ गया बच्चों, माइनस चार्ज चढ़ गया। और इसका ऊपर में देखिए तो प्लस चार्ज, क्योंकि ये देने वाला है। तो देखिए दोनों का तो हम संयोजकता लिख दिए भाई, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख दिए, कौन प्लस कौन माइनस, सारा चीज आपको हम इधर समझा दिए हैं। ठीक है, अब देखिए हमको रिएक्शन करना है सोडियम प्लस क्लोरीन, इस चीज को और बेहतर आपको हम इधर बताते हैं। देखिए ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये पूछा जाता है बच्चों। तो सबसे पहले हम बात करते हैं भाई सोडियम का, ठीक है, इसमें डॉट का यूज करते हैं, डॉट और क्रॉस का। तो सोडियम का देखिए लास्ट कक्षा में भाई कितना इलेक्ट्रॉन है, तो आप बोलिएगा सर एक इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पे हम एक डॉट का प्रयोग करते हैं, एक डॉट देते हैं प्लस। ध्यान दीजिएगा क्लोरीन कितना है भाई, एक ही क्लोरीन लेंगे, सोडियम क्लोराइड का निर्माण कर रहे हैं, तो क्लोरीन हम लेंगे तो क्लोरीन का लास्ट कक्षा में देखिए, लास्ट कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन है, सात है, तो सात को क्रॉस देते हैं, तो एक क्रॉस, दो, तीन, चार, पांच, छह और एक सात, और यहाँ पे रिएक्शन का सिंबल देते हैं, नीचे लिखते हैं। अब ध्यान से देखिए, हमें तो सोडियम क्लोराइड दिखेगा, लेकिन बच्चों आपको ध्यान देना है सोडियम जो है वो ये डॉट को दे दिया, दे दिया तो इसके माथा में या इसका जो घात है वो कौन सा चार्ज ले लेगा, प्लस चार्ज ले लेगा, ठीक है, और इसी के साथ चिपक के रहेगा क्लोरीन। लेकिन ध्यान दीजिएगा क्लोरीन पे एक क्रॉस, दो क्रॉस, तीन क्रॉस, चार, पांच, छह, सात, यहां तक तो है। अब देखिएगा ये जो है जब रिएक्शन होता है तो भाई ये इलेक्ट्रॉन इस जगह पे आ जाता है। तो देखिए इसके पास टोटल कितना इलेक्ट्रॉन है, सात इलेक्ट्रॉन है, और एक इलेक्ट्रॉन जैसे ही इसके पास चला जाएगा तो ध्यान से देखिए क्लोरीन के पास टोटल कितना हो जाएगा बच्चों, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। देखिए एक आ गया कि नहीं इस पार में रिएक्शन के बाद, रिएक्शन से पहले देखिए इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, लास्ट कक्षा वाला लिखते हैं, इसके पास लास्ट कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन है, सात है, और एक इलेक्ट्रॉन इसको जब हम दे दिए तो मिलके कितना हो गया, आठ। और बेचारा का देखिए लाल वाला डॉट जो है गायब हो गया, गायब हो गया तो कौन सा चार्ज हो जाएगा, प्लस, और इसके ऊपर कौन सा चार्ज हो जाएगा बच्चों, माइनस चार्ज। इस तरह से हम सोडियम क्लोराइड का निर्माण को दर्शाएंगे। ये अगर आता है तो आपको इस तरह से बनाना है। सबसे पहले क्या करना है भाई, जो भी तत्व दिए हैं उनका संयोजकता लिखिए, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए, और साथ ही साथ चार्ज कितना हो रहा है, प्लस चार्ज है, माइनस चार्ज है, उसको इस तरह से आपको लिखना है। अब चलिए देखते हैं एक दूसरा एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल क्या देखेंगे बच्चों, मैग्नीशियम ऑक्साइड का निर्माण देखते हैं। ठीक है, या सोडियम ऑक्साइड का निर्माण देखते हैं। चलिए सोडियम ऑक्साइड का निर्माण दिखाते हैं आपको। सोडियम ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है बच्चों N2O। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले Na इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख लेते हैं नीचे, ये हो जाएगा टू कॉमा एट कॉमा वन हो जाएगा। देखिए सेम टू सेम, और जब ये अभिक्रिया में जाती है तो एक इलेक्ट्रॉन दे देती है, दे देती है यानी इसके ऊपर कौन सा चार्ज हो जाता है बच्चों, प्लस चार्ज हो जाता है। और प्लस चार्ज का मतलब एक इलेक्ट्रॉन इसके पास घट गया है, तो एक घट गया है तो इसके पास क्या नजर आएगा, टू कॉमा एट। अब देखिए और दूसरा तत्व क्या है बच्चों, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अगर देखें सोलह नंबर, आठ नंबर पे होता है, तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा बच्चों, सिक्स। इसको चाहिए कितना भाई, इसको दो चाहिए, ठीक है। आठ बनाने के लिए कितना चाहिए, दो चाहिए। तो इसका अगर हम देखें तो दो माइनस हो जाएगा, टू माइनस, इस पे एक प्लस क्योंकि एक दे रहा है और इसको चाहिए कितना, दो, तो दो माइनस हो जाएगा। दो माइनस ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए आपको, आप ऐसे भी दो बार लिख सकते हैं, लेकिन ऐसे लिखा नहीं जाता है, लिखा जाता है ऐसे टू माइनस, ठीक है, ये ध्यान दीजिए। तो यानी टू सिक्स है और दो ले लिया तो ये सिक्स तो रहेगा नहीं, ये क्या बन जाएगा, एट। ये चीज आपको समझ में आया। चलिए रिएक्शन करते हैं। अब ध्यान से देखिए बच्चों, सोडियम तो हम एक लिखेंगे, लेकिन ऑक्सीजन कितना चाहिए, दो चाहिए, ठीक है, ऑक्सीजन को दो चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सोडियम को दो बना देंगे, Na2, देखिए है ना, Na2O। तो सोडियम को दो बनाएंगे तो दो लिखेंगे नहीं, दो बार अलग अलग लिख देंगे ऐसे सोडियम, और बीच में ऑक्सीजन देंगे और इधर हम लोग रिएक्शन देंगे। अब ध्यान से देखिए, अब हम लोग कार्य क्या करते हैं, हम लिखते हैं बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन होता है, सोडियम का बाहरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है, एक, देखिए यहाँ पे एक दिखाई दे रहा है, तो एक डॉट दे दिए, इधर भी एक डॉट, सेम है। ऑक्सीजन का बाहरी कक्षा में देखिए कितना इलेक्ट्रॉन है, छह, तो इसमें हम लोग छह देंगे, दो चार छह, ठीक है, ध्यान से देखिए, है ना। इसको क्रॉस से दिखा देते हैं आपको, क्रॉस भी कर सकते हैं या डॉट का भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हम क्रॉस कर दिए। अब ध्यान से देखिए इस पार में सोडियम तो हमारा दो गो होगा, ठीक है, सोडियम दो गो होगा, लेकिन ध्यान से देखिए सोडियम के ऊपर चार्ज क्या है, दे दिया तो इसको चार्ज को हम दूसरा कलर से दिखा देते हैं आपको, Na2। सोडियम के ऊपर चार्ज क्या होगा बच्चों, प्लस चार्ज होगा, एक ही प्लस होगा, ठीक है, ऊपर में देखिए प्लस लिख दिए, ठीक है। और इसके साथ कौन दिखाई देगा हमें, ध्यान से देखिए ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन को जब हम लिखेंगे वो तो लिखेंगे, इसके पास जितना उतना लिख देना है। उससे पहले देखिए ये डॉट यहाँ पे आ जाएगा और ये डॉट यहाँ पे चल जाएगा, तो दोनों डॉट जैसे चल जाएगा तो एक दो तीन चार पाँच छः और दो डॉट यहाँ पे आ गया, मतलब दो इलेक्ट्रॉन चल जाएगा, तो टोटल कितना हो जाएगा, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा बच्चों। तो चलिए भाई इलेक्ट्रॉन को लिख देते हैं। तो इलेक्ट्रॉन को जब यहाँ पे लिख, लिखते हैं बच्चों तो पहले से जितना है उतना दे देते हैं।
चलिए यहाँ पे हम डॉट दे दिए दोनों को और इसके पास टू माइनस हो जाएगा, दो को ले लिया ना इसलिए टू माइनस। तो इस तरह से हम दिखाएंगे। और इसके बाद फिर एक रिएक्शन आप दिखा सकते हैं, ये बन गया क्या, Na2O। उसी तरह का आप यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चों, इस रिएक्शन के बाद आप लिख सकते हैं NaCl। अब जब हम फॉर्मूला लिखते हैं तो यहाँ पे प्लस माइनस लिखने का कोई जरूरत नहीं होता। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा होगा। तो चलिए देखते हैं आगे का टॉपिक। आगे का टॉपिक में हमें क्या पढ़ना है। अब हमें पढ़ना है अयस्क, ठीक है। अयस्क क्या होता है, तो अयस्क से पहले हमें जानना पड़ेगा बच्चों खनिज के बारे में, ठीक है। हमें खनिज के बारे में जानना पड़ेगा, ये खनिज क्या होता है। देखिए देखिए बच्चों, सबसे पहले हमें खनिज के बारे में जानना पड़ेगा। खनिज किसे कहते हैं भाई? जमीन के अंदर भूगर्भ में, पृथ्वी के भूगर्भ में कोई ऐसा पदार्थ जिसका हम लोग उपयोग करते हैं, जिसका मूल्य हो, ठीक है, उसे हम लोग खनिज कहते हैं, जिनका हम प्रयोग करते हैं। तो ये खनिज को दो भागों में बांटा गया। एक भाग में तो हम खनिज इसको कहते हैं, लेकिन दूसरे भाग में इसको खनिज नहीं अयस्क कहते हैं। थोड़ा सा अंतर है बच्चों, ठीक है, अयस्क और खनिज में क्या अंतर है कि भाई पृथ्वी के अंदर जितने भी पत्थर पाए जाते हैं जिनका कोई मूल्य हो, जिनसे कुछ चीजें निकाला जा सकता है, उसको खनिज कहते हैं। बट अयस्क किसे कहते हैं? वे खनिज जिसके अंदर धातु की प्राप्ति होने की संभावना बहुत ज्यादा हो, जिसके अंदर धातु ज्यादा मात्रा में पाया जाता हो, उसे ही हम अयस्क कहेंगे। और धातु नहीं रहेगा तो फिर अयस्क नहीं होगा, वो सिर्फ क्या होगा, खनिज। तो यहीं से एक प्रश्न आ जाता है कि सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं, लेकिन सभी अयस्क को खनिज कहा जा सकता है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट आपको समझना है, क्योंकि सभी खनिज को हम धातु नहीं कह सकते हैं। कोयला धातु होगा, लेकिन जितने भी अयस्क हैं, चाहे बॉक्साइट, हेमेटाइट, कुछ भी ले लें, वो सारों, वो सारे के भीतर हमें क्या दिखाई देते हैं बच्चों, धातु दिखाई देते हैं, धातु की प्राप्ति होती है। इसीलिए वो तो अयस्क है ही, साथ ही साथ वो खनिज भी है, क्योंकि पृथ्वी के अंदर से निकल रहा है। चलिए अब हम लोग समझेंगे। अयस्क तो बता दिए आपको, वे खनिज जिसके अंदर धातु की मात्रा बहुत अधिक हो। तो धातुओं, धातुओं को अगर देखें अभिक्रियाशीलता के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। तीन तरह का अभिक्रियाशीलता होता है। जैसे कि बच्चों सबसे अधिक अभिक्रियाशील आपको हम पिछला क्लास में बताए थे, देख लीजिए, याद करने का ट्रिक भी बताए थे। Potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, ये बहुत ही अधिक अभिक्रियाशील धातुएं होती है जो स्वतंत्र रूप में कभी नहीं मिलती है, ठीक है। क्यों नहीं मिलती है स्वतंत्र रूप में? भाई अभिक्रियाशील है, किसी न किसी के साथ अभिक्रिया कर चुका होगा, इसीलिए ये कभी भी संयुक्त रूप में नहीं पाई, मतलब वो फ्री अवस्था में या तो जिसको हम लोग बोलते हैं स्वतंत्र रूप में कभी नहीं पाई जाती है, हमेशा किसी के साथ अभिक्रिया करके रहेगी। उसी तरह का मध्यम अभिक्रियाशील, ये ना ज्यादा अभिक्रियाशील है ना ज्यादा कम अभिक्रियाशील है। तो ये किसके साथ रहती है बच्चों? देखिए ये इनमें सल्फाइड अयस्क पाया जा सकता है, ऑक्साइड पाया जा सकता है या कार्बोनेट, ठीक है, के रूप में ये विद्यमान रहती है। और ये जो है हमेशा विद्युत अपघटन विधि द्वारा इसको हम अलग कर सकते हैं और इसको हम गर्म करके अलग कर सकते हैं, अंतर ये है। और सबसे कम अभिक्रियाशील जिसमें सोना और चांदी, ये एजी चांदी हो जाएगा, एयू सोना हो जाएगा, जो प्रकृति में स्वतंत्र रूप से पाया जाता है, और एक प्लेटिनम भी होता है।
ये धातुएं बहुत ही कम अभिक्रियाशील होती है, किसी से अभिक्रिया नहीं करती है, और जब अभिक्रिया नहीं करेगी तो ये पृथ्वी के अंदर स्वतंत्र रूप में पाई जाएंगी। ठीक है बच्चों, चलिए अब एक एक करके समझते हैं इनका निष्कर्षण किस तरह से किया जाता है। तो चलिए देखते हैं डायग्राम को। ये अयस्क है बच्चों, देखिए अब अयस्क का सांद्रण, सांद्रण का मतलब क्या होता है, अयस्क को छाटा जाता है। सबसे पहले छाटा जाता है भाई कौन ज्यादा अभिक्रियाशील है, कौन कम अभिक्रियाशील है और कौन मध्यम अभिक्रियाशील है। तो जब हम छाटते हैं तो सबसे ज्यादा जो अभिक्रियाशील होती है, उच्च अभिक्रियाशील धातुएं, इनको उत्पन्न करने का, इनको उत्पादन करने की जो तकनीक है वो थोड़ा सा क्या होता है, अलग होता है। क्या अलग होता है भाई, ये गलित धातु का विद्युत अपघटन करती है। इसमें जो धातुएं होती है उसको गलित रूप में किया जाता है विद्युत का अपघट, विद्युत अपघटन, जिसको हम इलेक्ट्रोलाइसिस मेथड भी कह सकते हैं। इसमें होता क्या है, बेसिकली एक कंटेनर होता है जिसमें दो इलेक्ट्रोड होता है, दो इलेक्ट्रोड, एक हो, हो जाएगा बच्चों एनोड और एक हो जाएगा कैथोड। अब सुनिए, इसके भीतर जो लिक्विड भरा हुआ गलित रूप में है, या तो सोडियम होगा, एल्यूमिनियम होगा, कुछ भी हो सकता है। अब इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी जब हम लोग देते हैं तो इसमें विद्युत अपघटन या इलेक्ट्रोलाइसिस होना शुरू हो जाता है। विद्युत अपघटन की जब अभिक्रिया इसमें होती है तो एनोड पे अशुद्ध धातु, एनोड पे अशुद्ध धातु और कैथोड पे शुद्ध धातु निक्षेपित होने लगती है। दो इलेक्ट्रोड होता है, एक अशुद्ध धातु का और एक शुद्ध धातु का। तो अशुद्ध धातु पहले क्या होता है, मोटा होता है और शुद्ध धातु पतला होता है। लेकिन जब हम इसमें विद्युत अपघटन की अभिक्रिया कर देते हैं तो उसके पश्चात क्या होता है, अशुद्ध धातु मोटा था वो धीरे धीरे पतला होने जाता है, और जो पतला था बोले तो शुद्ध धातु यानी कैथोड, वो धीरे धीरे मोटा होना हो जा। तो ध्यान दीजिएगा, इस प्रोसेस से क्या होता है, अशुद्ध धातु से शुद्ध धातु की प्राप्ति की जाती है, और ये प्रोसेस का नाम क्या है, विद्युत अपघटन विधि। और इसमें सिर्फ उच्च अभिक्रियाशील या ज्यादा अभिक्रियाशील धातुएं आती है। अब अगर मध्यम अभिक्रियाशील धातुओं को देखें तो उसको दो भागों में बांटा गया है, दो तरह से उनका साधन किया जाता है। एक होता है सल्फाइड अयस्क और दूसरा होता है कार्बोनेट अयस्क। सल्फाइड में देख लीजिए जैसे H G S Z N S और ये Z N C O three, ये कार्बोनेट हो जाएगा। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, निम्न अभिक्रियाशील जो होता है वो सिर्फ सल्फाइड अयस्क के द्वारा ही सांद्रण किया जाता है। तो चलिए देखते हैं बच्चों, सल्फाइड और ये जो कार्बोनेट अयस्क है इसको भर्जन और निस्तापन विधि द्वारा अलग किया जाता है। बोले तो धातुओं की जो प्राप्ति होती है वो भर्जन मेथड और निस्तापन मेथड के द्वारा किया जाता है। अब एक एक करके समझेंगे भर्जन का मतलब क्या होता है। भाई भर्जन जिसको वायु की उपस्थिति में गर्म किया जाता हो, ठीक है, वायु की उपस्थिति में अगर हम लोग गर्म करते हैं, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, देखिए ये है ना सल्फाइड अयस्क, तो सल्फाइड जो होता है उस अयस्क को वायु की उपस्थिति में गर्म करते हैं। देखिए अयस्क क्या होता है, एक तरह का देखिए पत्थर होता है जिसके अंदर धातु होता है, धातु पाई जाती है। तो जब हम उस धातु को गर्म करेंगे, बोले बोले तो उस पत्थर को गर्म करेंगे तो पत्थर तो पिघलेगा नहीं, धातु पिघल जाएगा कि नहीं, तो धातु पिघल के नीचे गिर जाएगा और उससे हम शुद्ध धातु की प्राप्ति कर सकते हैं। तो उस मेथड को करने के लिए, उस प्रक्रिया को, उस विधि को करने के लिए हम लोग भर्जन और निस्तापन का प्रयोग करते हैं। दोनों में अंतर क्या है? दोनों का मतलब गर्म करना ही होता है। एक में वायु की उपस्थिति के साथ गर्म करेंगे और एक में सीमित वायु या वायु की अनुपस्थिति के साथ गर्म करेंगे। तो ये जो है सल्फाइड अयस्क, इसमें क्या होता है बच्चों, भर्जन होता है। भर्जन का मतलब क्या होता है, गर्म करना वायु की उपस्थिति में। और निस्तापन का अर्थ क्या होता है बच्चों, ठीक है, इसका मतलब भी गर्म करना होता है, लेकिन ये वायु की अनुपस्थिति में गर्म किया जाता है। और ये होता है कार्बोनेट अयस्कों में, सीमित वायु या वायु की अनुपस्थिति में। उसके बाद हमें क्या पता चलता है, जब भी हम गर्म करते हैं, गर्म जब होता है कोई वस्तु तो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है, और ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया जब कर लेगा तो उस पे धातु ऑक्साइड चढ़ेगा। अब धातु ऑक्साइड है, धातु ऑक्साइड से अगर ऑक्सीजन को अलग कर दे, ऑक्सीजन अलग होना यानी अपचयन विधि। ऑक्सीजन को अगर हम अलग कर दें और हाइड्रोजन का योग कर लें तो उसको अपचयन कहते हैं। उपचयन क्या होता है, जिसके साथ ऑक्सीजन जुड़ जाता है। तो अभी ऑक्सीजन जुड़ गया, उपचयन हो चुका है। अब भाई उपचयन है तो अपचयन कर देते हैं, धातु के अंदर से ऑक्सीजन को अलग कर देते हैं तो अपचयन मेथड लगा दिया। जैसे ही देखिए Na2O है भाई, ऑक्सीजन को अलग कर देंगे तो सोडियम दिखेगा, और सोडियम क्या है, एक धातु है। और देखिए धातु का शोधन या धातु का जो परिष्करण इसी विधि द्वारा किया जाता है। उसी तरह का जो कम अभिक्रियाशील होता है उसमें सिर्फ भर्जन का उपयोग करते हैं, क्योंकि उनमें सल्फाइड अयस्क पाए जाते हैं। और भर्जन अयस्क को जैसे हम गर्म करते हैं भाई, उसमें भी ऑक्साइड बनेगा, ऑक्साइड को फिर अपचयन कर देंगे तो इस तरह से हमें धातु की प्राप्ति हो जाएगी, और फिर उसको पॉलिश मार के बेच देंगे, सामान बना देंगे, जो करना है वो कर लेंगे। तो इस तरह से क्या होती है बच्चों, धातुओं की प्राप्ति होती है। आपको पॉइंट याद करके रखना है भाई, भर्जन सल्फाइड में करते हैं और भर्जन वायु की उपस्थिति के साथ होता है, निस्तापन कार्बोनेट में करते हैं, और निस्तापन करने के लिए वायु की अनुपस्थिति या सीमित मात्रा की जरूरत होती है। चलिए अब देखते हैं आगे। आगे देखिए बच्चों, संक्षारण। संक्षारण आपको हम बताए थे भाई रासायनिक अभिक्रिया तथा समीकरण में क्या होता है, कुछ धातुएं ऐसी होती है जो वायु जल के साथ अभिक्रिया कर लेती है और खराब होने लगती है समय के साथ, जिनमें लोहा ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, बहुत जल्दी वो खराब होता है। ठीक है, तो देखिए सिल्वर का बात करते हैं, उसमें हम ज्यादातर लोहे के बारे में बात किए थे, इसमें कुछ अन्य धातुओं के बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। जैसे सबसे पहले सिल्वर, जिसको चांदी कहते हैं, वायु में उपस्थित सल्फर के साथ अभिक्रिया करके सिल्वर सल्फाइड बनाता है, जिसके कारण वस्तु काली हो जाती है। तो पूछा जाएगा जब सिल्वर संक्षारित होती है तो इसके ऊपर कौन सा रंग का परत चढ़ जाता है, तो काला कलर का हो जाएगा, यानी ब्लैक कलर। कॉपर, जिसको तांबा कहते हैं बच्चों, तांबा जब आर्द्र कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके कौन सा रंग हो जाता है? तांबा में हरा रंग। आप देखिए जलाइएगा ना तो तांबे पे हरे रंग की परत चढ़ जाती है। लोहा तो आप जानबे करते भूरा रंग का होता है, आर्द्र वायु में लोहे पर भूरे रंग के पदार्थ की परत चढ़ जाती है जिसे जंग कहते हैं। यहाँ पे इस संक्षारण को अलग नाम से जाना जाता है जिसे हम लोग कहते हैं जंग लगना। ठीक है, चलिए संक्षारण से सुरक्षा के लिए हम क्या करेंगे? लोहे को जंग से बचाया जा सकता है पेंट करके, तेल लगाकर, ग्रीज लगाकर, यशद लेपन, क्रोमियम लेपन, एनोडीकरण या मिश्र धातु बनाकर। मिश्र धातु में जिसको हम लोग कहते हैं स्टील, नाम सुने ना, इस्पात जिसे कहते हैं, ठीक है, इस्पात। तो ये जो इस्पात होती है बच्चों, इसी को स्टील कहते हैं हम लोग। और ये जो स्टील होता है इसके अंदर धातु की मात्रा ज्यादा होती है और क्रोमियम की मात्रा कम होती है। स्टील बहुत प्रकार के होते हैं, ठीक है, वो डिपेंड कर रहा है स्टील को बनाने के ऊपर किस किस धातु का प्रयोग किया गया है। स्टील क्या होती है, जंग से लोहे को बचाती है और ज्यादा दिनों तक उसका उपयोग हम लोग कर सकते हैं। अनेक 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 कामों में उनका उपयोग किया जाता है, उन धातुओं का उपयोग किया जाता है। अब यशद लेपन क्या होता है, देखिए गैल्वेनाइजेशन जिसे कहते हैं। लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर जस्ते की पतली परत चढ़ाई जाती है, इसे ही यशद लेपन या गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। चलिए अब देखते हैं आगे, आगे तो खत्म हो गया। मतलब ये जो मेन मेन पॉइंट है इस धातु अधातु वाले चैप्टर में हम लोगों ने जाना। इसमें एक चीज ये है बच्चों, पूछा जा सकता है आपको कि भाई स्वतंत्र रूप से कौन सी ऐसी धातु है जो पाई जाती है, तो आपको जवाब देना है प्लेटिनम, सोना, चांदी, कहीं कहीं कॉपर भी हो जाता है। ठीक है, तो आपको बताना है बच्चों ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।